बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Sajda ka kitchen. आज हम आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं आम की रेसिपी। आम की सीज़न जाने वाली है तो क्यों नहीं उसके जाने से पहले आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। अगर आपने कभी नहीं बनाया है तो आप इसे ज़रूर ज़रूर से बनाएं। ये बहुत ही टेस्टी बनती है और मेरी तो बहुत ही फेवरेट है। इसके लिए हमने यहाँ पे दो आम लिए हैं। ये आम पड़े हुए थे तो ज़्यादा भी पक गए थे, तो मैंने सोचा इसी से क्यों नहीं ये रेसिपी बनाई जाए। तो इसके लिए सबसे पहले आम को हमें क्लीन कर लेना होगा पानी से। क्लीन करने के बाद हम इसे पील कर लेंगे बहुत अच्छी तरीके से। जो ऊपर का छिलका है वो आप निकाल लें। और हमने यहाँ पे दोनों आम को इसी तरीके से पील कर लिया है, ये आप देख सकते हैं। अब हम यहाँ पे एक बॉल ले लेंगे, अब कोई मतलब बर्तन ले लें और उसमें इसमें आम को डाल देना है। और इसमें हम डालेंगे दूध। ये जो दूध है रूम टेम्परेचर का ही दूध है, ये हमने गर्म करके नहीं डाला है। और यहाँ पे हमने दो कप दूध का इस्तेमाल किया है। आप दूध अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पे हमें इसका जो पल्प है उसे हमें निकाल लेना है। हमने इस तरीके से हाथों की मदद से इसके पल्प को निकाल लिया है। इससे जो पल्प है वो बहुत अच्छी तरीके से निकल आते हैं सारे पल्प, ये देखिए। और ये जो गुठलियाँ हैं वो भी निकल आई है, हमारे छोटे-छोटे दो गुठलियाँ भी निकल आई है। और ये जो पल्प है वो इसमें है सारे। तो इसको हम क्या करेंगे कि मिक्सर ग्राइंडर में डालेंगे और इसका एक स्मूथ सा यहाँ पे हम बैटर तैयार करेंगे। आप चाहें तो इसे हाथ से भी इस पल्प को बहुत अच्छी तरीके से स्मूथ कर सकते हैं। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हमने इसे मिक्सर में अच्छी तरीके से स्मूथ सा यहाँ पे बैटर तैयार कर लिया है। अब हम यहाँ पे एक कढ़ाई गरम करेंगे और कढ़ाई गरम होते ही हम ये जो पल्प तैयार किए थे ये हम इसमें डाल देना है हमें इसको। और गैस का फ्लेम हम हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पे आप इसको चलाते रहें ताकि नीचे से ये लगे नहीं। और हाई फ्लेम पे चलाते हुए हमें इसको थोड़ा सा सुखा लेना है, क्योंकि ये जो बैटर है इसका जो कच्चापन है वो भी चले जाएगा, तो इसीलिए ये पक भी जाएगा और इसका जो पानी है वो भी अच्छी तरीके से सूख जाएगा। तो इस तरीके से ये देखिए यह बहुत अच्छी तरीके से पक चुका है पहले के मुकाबले। और अब हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। आम पहले से ही मीठी होती है तो आप अगर चीनी स्किप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, पर मुझे थोड़ा ज़्यादा मीठा पसंद है तो इसलिए हमने इसमें चीनी भी ऐड किया है। और इस तरीके से हम इसे तीन से चार मिनट और पका लेंगे। और पकाने के बाद आप इसको फाइनली देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी किस हिसाब से है, ये आपको दिखा देते हैं। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी, आपको इसी फॉर्म में इसको रखना है। आप अगर ज़्यादा बना रहे हैं तो थोड़ा पतला भी रखेंगे तो चलेगा। चलिए अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर दिए हैं। अब हम यहाँ पे एक बॉल लेंगे। एक बॉल में हमने यहाँ पे एक कप आटा डाला है। एक कटोरी या कप सेट कर लें। हमने यहाँ पे एक कटोरी आटा डाला है और यहाँ पे थोड़ा सा हमने सॉल्ट डाला है। वन पिंच के बराबर हमने बेकिंग सोडा भी डाला है।
और इसके बाद हम इसमें डालेंगे ये पल्प। आप इसको थोड़ा ठंडा कर लें और ठंडा करने के बाद आप इसको इसमें ऐड करें। और ये देखिए हमने इसे मिक्सर की मदद से इसमें मिलाने की कोशिश की है, पर ये बिल्कुल भी नहीं मिक्स हो रहे हैं, तो इसीलिए हमने यहाँ पे स्पेचुला की मदद ली है। फिर से हम इसमें जो बचा हुआ बैटर है वो ऐड कर देंगे। हम यहाँ थोड़ा-थोड़ा करके डाल रहे हैं, एक साथ डालने से ये अच्छी तरीके से मिक्स नहीं होंगे, तो आप इसे बैटर को थोड़ा-थोड़ा इसमें ऐड करें और एक स्पेचुला या चम्मच की मदद से आप इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। ये देखिए ये बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पे मिक्स हो गया है। अब फाइनली जो बचा हुआ बैटर है वो हम बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पे इसमें सारे को डाल देना है हमें। और डालने के बाद मिक्सर की मदद से हम इसको बहुत अच्छी तरीके से फेंट लेंगे यहाँ पे। ये देखिए हमारा यहाँ पे बैटर जो है वह बिल्कुल यहाँ पे स्मूथ सा रेडी हो चुका है। अब चलिए यहाँ पे इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं। आप थोड़ा इसको थिक ही रखें, तभी ये आसानी होगी आपको पकाने में। चलिए अब हम इसको अच्छी तरीके से एक साथ यहाँ पे जमा कर लेते हैं और अब हम चलते हैं इसको पकाने की प्रोसेस में। इसके लिए हम फिर से यहाँ पे एक कढ़ाई गरम करेंगे और कढ़ाई हमारी जैसे ही गर्म हो जाएगी हम इसमें तेल डालेंगे। आप कोई भी oil, refine oil, rice bran oil, कोई भी ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तेल हमारा गर्म हो जाएगा, गैस का फ्लेम हम लो टू मीडियम रखेंगे और इसमें हम इस तरीके से छोटे-छोटे पकौड़े की तरह इसमें हमें इस बैटर को डाल देना है। ये देखिए एकदम फूले फूले से बन रहे हैं, ये आप आपको दिख रहा होगा और ये बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। और आम के सीज़न में अगर आपने ये नहीं खाया तो क्या खाया, कुछ भी नहीं खाया। ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। और ये देखिए फूले फूले जो है हमारे आम की ये प्यारी सी डिश या आम के आप पुए भी आप इसे कह सकते हैं। आप इस तरीके से बनाएं और अब हम इसे निकाल लेंगे। हमने इसको अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक दोनों तरफ से पका लिया है अलट पलट के। अब हम इस, इसका जो एक्सेस तेल है उसे निकालते हुए हम इसे निकाल लेते हैं और अब हम इसे ठंडा होने के लिए चलिए प्लेटर में इसको रख देते हैं। और इसी तरीके से हमने जो बचे हुए बैटर है उसे भी हमें इसी तरीके से पका लेना है। और ये देखिए जो दूसरा बार जो हमने बनाया है यहाँ वो पकौड़ियाँ भी हमारी सारी निकल आई है। सॉरी, हमने इसे पकौड़ियाँ कह दिया, आप इसे मैंगो वाली पुआ कह सकते हैं, कोई भी नाम दे सकते हैं। और ये देखिए हमारी जो है यहाँ पे रेसिपी जो है बिल्कुल तैयार हो चुकी है ये डिश। चलिए हम आपको तोड़ के दिखा देते हैं कि ये कितनी सॉफ्ट है। ये अभी भी गर्म है और ये आप देख सकते हैं ये स्पॉन्जी भी बना है। और इस तरीके से हम आपको तोड़ के दिखा रहे हैं, ये बहुत गर्म है दोस्तों। आप इसे ठंडा करने के बाद इसको ट्राई करें, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। और मेरी रेसिपी अगर आपको अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरे फेसबुक पेज को भी ज़रूर फॉलो करें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें और इस प्यारी सी डिश को ज़रूर ट्राई करें ताकि मैंगो का सीज़न चला ना जाए उससे पहले पहले। Thank you.